हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं लेटेस्ट Monetary Policy अपडेट। ये आज का ही डेटा है। आज सुबह Reserve Bank of India governor ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके देश के सामने जो लेटेस्ट Monetary Policy अपडेट है वो रखा, एंड हम आपके लिए उसको ब्रेक डाउन करेंगे for all the important exams that you would be giving. इस पर्टिकुलर जो भी अपडेट है इससे हमको क्या टेक अवे है इस वीडियो पे हम समझते हैं। So friends, very good afternoon and welcome to ixamBee। शुरू करते हैं सबसे पहले NEWS से। तो देखो ये है स्क्रीनशॉट rbi गवर्नर के स्पीच का, right. And why I am telling you is that because ये वीडियो जो भी है directly from the governor speech, तो this is very very important. Not even you know मतलब एक भी चीज नहीं छूटा है एंड आपको जो जो चीज पता होना चाहिए एग्जाम पर्सपेक्टिव से वो सारा चीज कवर है। सो आप लास्ट तक बने रहो इस वीडियो में and let's see what is the update. सबसे पहले जो गवर्नर है शुरू करते हैं असेसमेंट से, मतलब उनका डिसीजन देने से पहले वो असेसमेंट बताते हैं कि उन्होंने इकोनॉमी में एट प्रेजेंट क्या देखा। सो rbi ग्रोथ के बारे में क्या बोल रहा है। देखो 6 जनवरी को एडवांस एस्टिमेट आया था जिसपे यह बताया गया कि साल भर का जीडीपी ग्रोथ जो रियल जीडीपी है वो 7% से ग्रो करेगा। तो गवर्नर ये बोलते हैं कि सप्लाई साइड का भी अगर हम जीवीए देखें तो वो 6.7% दिख रहा है, तो मतलब सही डायरेक्शन पे देश चल रहा है। As per the advance estimate भी जो चीज देख रहा है वो चीज rbi भी इन सिंक है। वहां उसके बाद गवर्नर ये बताते हैं कि जो डोमेस्टिक डिमांड है, देखो डिमांड कैसे बनता है, मतलब डिमांड कैसे बनता है इकोनॉमी में। मुझे कोई चीज चाहिए, उसके लिए मेरे पास पैसा होना चाहिए, पैसा है तो मैं मार्केट में जाके उस चीज की तलाश शुरू करूंगा, खरीदने की कोशिश करूंगा या खरीदूंगा। That is how you know demand is created in the economy. But the first thing that is required for demand is the money. मेरे मन में इच्छा है, इच्छा होने से नहीं होगा, मेरे पास पैसे भी होने चाहिए। So you know liquidity, RBI के पॉइंट ऑफ व्यू से लिक्विडिटी को है ना ये दिया जाता है, फोकस किया जाता है। तो अगर हम लिक्विडिटी की बात करें तो liquidity is you know fine, which says कि डोमेस्टिक डिमांड एंड जो अर्बन या रूरल में भी हम डिमांड की बात करें तो इंप्रूव हो रहा है। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं इन्फ्लेशन में। इन्फ्लेशन में क्या कहना है गवर्नर का? देखो नवंबर के मंथ में इन्फ्लेशन 5.88% हो गया as per the NSO data. मैं सीपीआई की बात कर रहा हूँ, डब्ल्यूपीआई कितना था? 5.85%। तो गवर्नर के हिसाब से भी देखो, गवर्नर ऑब्वियसली जो rbi है वो आ, उसको अप्रोक्सीमाइजेशन में लेता है, तो 5.9 एंड 5.7 बता रहे हैं। तो जो इन्फ्लेशन है साल भर से rbi का जो टॉलरेंस बैंड है 2 से 6% से ऊपर था, तो वो नवंबर मंथ में कंट्रोल में आता हुआ दिख रहा है, राइट। एंड ऊपर से गवर्नर ये भी बताया कि नवंबर के मंथ में डिफ्लेशन भी देखने को मिला वेजिटेबल प्राइसेस में। तो देखो वो उसका फैक्टर तो अलग ही है, मतलब अगर आप हर साल को फॉलो करो तो ठंडी का समय में वेजिटेबल के प्राइस को गिरना ही रहता है, because बहुत सारे डिफरेंट फैक्टर्स हैं। सो वेजिटेबल के प्राइस में डिफ्लेशन भी देखा गया, so which has actually helped inflation moderating. उसके बाद लिक्विडिटी की बात करें तो लिक्विडिटी भी अच्छा था, पिछले साल से का, साथ कंपेयर करेंगे तो अब अच्छा है, 1.6 लाख करोड़ है, which says कि even if the repo rate is high, the liquidity condition in the economy is you know good, and that is how domestic demand is getting created. ये भी एक फैक्टर है ना, लिक्विडिटी के होने से नहीं होगा, लिक्विडिटी लोगों के हाथ में होना चाहिए। Then foreign currency की बात करें, मतलब फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व की बात करें तो वो 576.8 बिलियन है एज ऑफ जनवरी 27 2023। तो मतलब वो भी एक अच्छे लेवल पे है। हम देखेंगे तो 540 बिलियन के पास चला गया था when RBI was defending the rupee in the international market या फॉरेक्स मार्केट आप बोल सकते हो। तो अब क्योंकि वो मॉडरेटेड है तो यहाँ पे rbi को डिफेंड करने की जरूरत नहीं है and the reserves are growing, which shows that again economy is heading towards stability. अब हम आगे बढ़ते हैं, हाईलाइट आउटलुक की बात करते हैं, ठीक है। तो आउटलुक में सबसे पहले अगर इन्फ्लेशन की बात करें तो इन्फ्लेशन को 6.5% प्रोजेक्ट किया गया है फाइनेंशियल ईयर 23 में एंड 5.7% प्रोजेक्ट किया गया है क्वार्टर फोर में, मतलब जो क्वार्टर अभी चल रहा है जो 31 मार्च को खत्म हो जाएगा। Then अगर हम सीपीआई को आगे की बात करें तो देखो quarter one, quarter two, quarter three and quarter four अगले साल का, मतलब एफ वाई चौबीस का फाइनेंशियल ईयर 24 जो कि आपका फर्स्ट अप्रैल 2023 से शुरू होके थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2024 तक चलेगा, वहां का पूरा क्वार्टर ऑन क्वार्टर दिया दिया। देखो क्वार्टर ऑन क्वार्टर आपको याद नहीं रखना है, क्या क्या याद रखना है वो मैं आपको आखिरी में बताता हूँ। उसके बाद हम बात करेंगे जीडीपी की। तो रियल जीडीपी भी प्रोजेक्ट कर रहे हैं कि 6.4% से क्वार्टर वन में ग्रो करेगा इन फाइनेंशियल ईयर 24, और अगर हम पूरे आ, साल की बात करें तो वो सेवन पॉइंट नहीं, क्वार्टर वन की बात करें एफ वाई ट्वेंटी फोर में तो वो ओके, पूरे साल भर में इट्स फाइनेंशियल ईयर 24 का 6.4% है। अगर क्वार्टर वन की बात करें तो वो 7.8% है, right. Again quarter two, quarter three सब दिया हुआ है जिसको आप इग्नोर कर सकते हो, मतलब हाँ आप पढ़ने के लिए पढ़ लो लेकिन आपको याद नहीं रखना है, याद क्या रखना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। अगर हम अदर कमेंट्स में बात करें तो अदर कमेंट्स में वहां पे गवर्नर ने ये मेंशन किया जो कैपिटल एक्सपेंडिचर हुआ है या इंक्रीज हुआ है, हमने क्या देखा था बजट वाले इसमें कि 33% या वन थर्ड से, कुछ वन थर्ड से पहले 10 लाख करोड़ के आसपास था, अभी वो तेरह लाख करोड़ के आसपास का कैपिटल एक्सपेंडिचर है। तो क्योंकि कैपिटल एक्सपेंडिचर का जो बेनिफिट है वो इमीडिएट नहीं दिखता है, over a period of time उसका मतलब कंपाउंडेड इफेक्ट इकोनॉमी में दिखने लगता है, and that is how the governor is also telling the same thing.
And all this outlook को फॉलो करते हुए गवर्नर हैज डिसाइडेड और monetary policy committee has decided to increase the policy repo rate by 25 basis point to 6.5%। ठीक है, ये था आउटकम। लेकिन इसके साथ साथ आगे हम देखेंगे statement of developmental and regulatory policies. तो देखो Monetary Policy अपडेट के साथ इसमें भी कुछ कुछ स्टेटमेंट आते हैं। तो इसमें टोटल चार पार्ट में आता है। एक होता है फाइनेंशियल मार्केट, दूसरा होता है रेगुलेशन, तीसरा होता है payment and settlement system and चौथा इस बार है करेंसी मैनेजमेंट। तो इस हेड पे गवर्नर ने क्या क्या बताया है वो सारा चीज हम समझते हैं थ्रू this one. देखो फाइनेंशियल मार्केट ने मार्केट में गवर्नर ने क्या बताया, जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज है इस पे लेंडिंग एंड बोरोइंग अभी नहीं होता है, तो इस पे गवर्नर अभी लेंडिंग एंड बोरोइंग शुरू करने वाले हैं। तो इसका जो ड्राफ्ट डायरेक्शन है वो सेपरेटली इशू बाद में होगा। अभी ज्यादा डिटेल बाहर नहीं बताते हुए गवर्नर ने सिर्फ इतना बताया है कि ये सिक्योरिटी मार्केट को, मतलब गवर्नमेंट सिक्योरिटी मार्केट को और रोबस्ट बना देगा। बेसिक सा बात अगर मैं आपको समझाता हूं, समझाना है तो ये है, ये सिक्योरिटाइजेशन हो जाएगा। मतलब मान के चलो आपके पास ऐसा पांच गवर्नमेंट बॉन्ड है। अब देखो गवर्नमेंट बॉन्ड है तो इसका मतलब आपने इसको पैसा देके खरीदा है। अब आपका पैसा तो स्टक है, मतलब आप इसको मैच्योरिटी तक रखना चाहते हो, तो आप क्या करोगे, इनका, इनको कहीं पे गिरवी रख के आप इसके अगेंस्ट में एक बोरो करोगे। मतलब आपको पता होगा, मतलब एलआईसी का कुछ पॉलिसी होता है जिसको हम मॉर्टगेज रख के लोन ले सकते हैं, एग्जैक्टली वैसा ही कुछ इस पे होने वाला है, लेकिन जो पूरा डिटेल है वो बाद में बाहर आएगा। अभी मैं हाइपोथेटिकली आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि आपके पास मान के चलो गवर्नमेंट बॉन्ड है, तो आप इनको कहीं पे गिरवी रख के इसमें आप बोरो कर सकते हो। सो बोरोइंग आगे वाला आपको जो पैसा देगा उसके लिए वो लेंडिंग हो जाएगा। ठीक है, तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी में लेंडिंग एंड बोरोइंग शुरू होने वाला है, तो ये गवर्नर ने बताया। अभी अगर हम मूव करें रेगुलेशन में, तो रेगुलेशन में क्या हुआ, recovery of penal charges on loans. देखो rbi एक चीज हमेशा से क्लियर करता है, जो रेगुलेटेड एंटिटीज है, मतलब बैंक्स जिनको rbi रेगुलेट प्राइमरीली करती है, उनके ऑपरेशनल ऑटोनॉमी में rbi को कभी दखल नहीं देना है। मतलब ऑपरेशनली उनको अपना बिजनेस कैसे चलाना है ये वो समझे। लेकिन rbi का कहना यह है कि मैं जो rules and regulation through guidelines and other acts के थ्रू आपको बताता हूं वो आपको फॉलो करना है, because I am the regulator and ये नॉर्मल है। तो अब rbi ये बता रहा है कि ऑपरेशनल ऑटोनॉमी में हमको कुछ नहीं करना है एंड एक ना पीनल इंटरेस्ट, मान के चलो कोई एक्स पर्सन है, इसने बैंक से सौ रुपए का लोन लिया। अब इस सौ रुपए के लोन में मान के चलो कभी अब वो लेट हो जाता है पेमेंट करने में, या उसका कुछ चेक बाउंस हो जाता है, रिपेमेंट जो ईसीएस होता है वो बाउंस हो जाता है, कुछ भी होता है ना, तो इस पे आर्बिट्रेरी सिस्टम से बैंक एक चार्ज लगाता है। किसी बैंक में दो सौ रुपये है तो किसी बैंक में साढ़े छः सौ रुपये है, किसी बैंक में आठ सौ रुपये है, एक एग्जाम्पल के तौर पे। तो this are called penal interest for you know for not following something. या मान के चलो ये एनपीए हो रहा है तो आपका मंथ ऑन मंथ इस पे लेट फीस लगा रहा है बैंक हजार रुपए, इरेस्पेक्टिव ऑफ द अमाउंट, कोई परसेंटेज नहीं है। तो ये जो सारा डिसीजन है ये बैंक का ऑपरेशनल डिसीजन है, तो ये rbi ने बैंकों पे छोड़ दिया था। अब क्योंकि कुछ कस्टमर्स का ग्रीवियंसेस एंड, uh, मतलब डिस्प्यूट्स rbi तक पहुंचा है बिकॉज ऑफ दिस अनसर्टेनिटी, मतलब कुछ बैंक 200 लगा रहे हैं तो कुछ बैंक 800 लगा रहे हैं, कुछ बैंक 1000 लगा रहे हैं, तो दिस इज नॉट राइट। rbi भी वही बोल रहा है कि देखो आप, आपका ये ऑपरेशनल ऑटोनॉमी बना हुआ रहेगा, मुझे इसमें कोई दखलंदाजी नहीं करनी है, लेकिन आप जो ये, ये जो जबरदस्ती, मतलब नॉट जबरदस्ती, कुछ ना कुछ, अ, हो रहा है तभी लगा रहा है, लेकिन इससे क्या हो रहा है ना, एक नेगेटिव इम्पैक्ट क्रिएट हो रहा है, जिस वजह से कस्टमर का ग्रीवियंस डिस्प्यूट बढ़ रहा है। सो ये सारे चीज को हम खत्म करना चाहते हैं and for this RBI will put a draft guidelines shortly so that बैंकों के पास एक प्रॉपर गाइडलाइन रहे and based on that guidelines are मतलब जो बैंक्स है वो अपने बोर्ड में जाकर डिस्कस करके वो उस फॉर्मूला के थ्रू एक अमाउंट को डिसाइड कर सकते हैं ताकि वो रैशनल बने पूरे बैंकों के साथ। ठीक है, मतलब मान के चलो किसी पर्टिकुलर चार्ज का 200 है तो हर बैंकों में वो 200 होगा बिकॉज एवरीवन इज फॉलोइंग rbi का गाइडलाइन। तो इट डिपेंड्स कि आगे चल के ये क्या आता है। आई होप बैकग्राउंड आपको समझ में आ गया है। बढ़ेंगे हम आगे, इसी पे रेगुलेशन पे rbi ने एक और बात कहा है, regulatory initiative of climate risk and sustainable finance. देखो हर बिजनेस का या बिजनेस करने का तरीका फ्यूचर में बदलने वाला है because of climate risk and sustainability. Because climate तो हर मतलब हर चीज का एक पार्ट हो गया है। देखो अगर मैं क्लाइमेट रिस्क की बात करूं ना तो paper is also not good. क्यों? क्योंकि पेपर एंड मतलब पेपर बनता कैसे है, वो बम्बू से बन रहा है, ट्री से बन रहा है, मतलब कहीं ना कहीं ये बम्बू ट्री जो भी है इनको काटा जा रहा है तब जाके वो पेपर बन रहा है। सो इट्स नॉट ग्रीन। तो ऐसे ही आगे चल के ना जो बैंकों का बिजनेस करने का तरीका है वो बदल जाएगा। तो rbi का कहना है ये है कि बिजनेस करने का तरीका बदल जाएगा, सो फाइनेंशियल, अ, अ, रिस्क जो है इन रेगुलेटेड एंटिटीज पे वो ना आए, उसको देखते हुए rbi ने discussion paper on climate risk and sustainable finance place किया था उनके वेबसाइट में फॉर पब्लिक कमेंट्स जुलाई 27 2022, जिसका फीडबैक rbi को मिल गया है एंड फीडबैक के बेसिस पे rbi ने ये तीन गाइडलाइन डिसाइड किया है। Broad framework for acceptance of green deposit, disclosure framework on climate related financial risk and guidelines on climate scenario analysis and stress testing. तो ये तीनों का जो भी डिटेल बाहर होएगा ना वो बाद में बाहर आएगा, मतलब अभी तक rbi ने डिस्क्लोज नहीं किया, बट हाँ ये तीन गाइडलाइंस फ्यूचर में बाहर आएगा इन ड्यू कोर्स। मतलब देखो एक दो दिन में वो आता रहेगा and we will bring through the videos, not to worry about it.
आगे बढ़ते हैं हम और समझते हैं पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम में rbi ने क्या बोला। देखो, पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम ने rbi ने एक गाइडलाइन के थ्रू ट्रेड सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया था फॉर बिल रिसीव, मतलब डिस्काउंटिंग है ये, ठीक है, जो एमएसएमई का बिल रिसीवेबल है उसको डिस्काउंट करने के लिए। मुझे पता है आप कंफ्यूज हो गए हो, एक सिंपल सा बात है, समझो ये है एक एमएसएमई, ठीक है, इन्होंने एक सामान बेचा, प्रोडक्ट लेट्स से ए, किसी कॉर्पोरेट को बेचा, ठीक है। अब क्योंकि कॉर्पोरेट इमीडिएट पेमेंट नहीं करते हैं, वो मंथली या क्वार्टरली पेमेंट करते हैं, एंड ये, ये हर बिजनेस में ऑब्वियस है, ठीक है। तो मान के चलो इन्होंने एक लाख का सामान बेचा, अब ये तो एमएसएमई है, इनका वर्किंग कैपिटल फंस गया यहाँ पे, पता चल रहा है एक लाख पे ये सिर्फ दस हजार रुपये कमा रहे हैं, सो इनका नब्बे हजार तो वर्किंग कैपिटल फंसा हुआ है, तो इनको ये पैसा रिटर्न चाहिए to do the business. So what they will do, ये जो बिल है ये बिल लेके वो ट्रेड्स के पास चले जाएंगे। ट्रेड्स के पास चले गए, ट्रेड्स क्या करेगा, ये एक लाख रुपए के जगह उनको लेट्स से 98,000 पे कर देगा, और ये एक महीना बाद ये ट्रेड्स ये बिल इसको मतलब ये कॉर्पोरेट को दे देगा। तो ट्रेड्स को कितना फायदा हुआ, दो हजार रुपए का फायदा हुआ। एमएसएमई को क्या फायदा हुआ, वो अपना सामान भी बेचे लेकिन थोड़े कम प्रॉफिट में वो जो पैसा है वो उनको तुरंत मिल गया। So this is the working of TReDS platform and this is gonna help MSME a lot. मतलब ये आने के बाद तो एमएसएमई एक सिंपल सा बात है, राहत भरा सांस ले पाया, बिकॉज उनका वर्किंग कैपिटल फंस जा रहा था, ठीक है। तो इसमें फर्दर कुछ चेंजेस, इंश्योरेंस फैसिलिटी परमिट करेगा ट्रेड्स प्लेटफॉर्म में, ठीक है। All entities and institution eligible to undertake factoring business under the factoring regulation act will be permitted. तो सेकेंडरी मार्केट ऑपरेशंस इसमें अलाउ किया जाएगा। तो बहुत सारा सेकेंडरी मार्केट मतलब अभी ये जो बिल है ये ट्रेड्स अपने पास रखता है, क्या पता ट्रेड्स को भी पैसा चाहिए तो ये किसी third party X Y Z को बेच देगा, मान के चलो 99,000 में, तो हजार रुपए ट्रेड्स को कमाने, कमा लिया और एक्स वाई जेड भी बाद में हजार रुपए कमा लेगा डायरेक्टली कॉर्पोरेट को बेच के। So you know developing a new market for the factoring business. तो बेसिक्स, बेसिकली मतलब rbi का जो व्यू है ये है, एक नए मार्केट को जन्म दे रहा है थ्रू दिस, राइट। सो इसका भी जो भी डिटेल्स हैं गाइडलाइंस है वो ड्यू कोर्स में आगे आएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लास्ट बढ़ते हैं पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम में, वो है extending UPI for inbound travellers to India. आपको याद होगा कुछ दिन पहले एनआरओ एंड एनआरई अकाउंट में rbi ने कुछ सेलेक्टेड कंट्रीज के मोबाइल नंबर को यूपीआई के लिए परमिट किया है। मतलब लेट्स से सिंगापुर, यूएई दोनों हैं, तो सिंगापुर, यूएई, यूके, यूएसए ऐसे कंट्री जो है वो वहां के मोबाइल नंबर के थ्रू इंडिया के यूपीआई को एक्सेस कर पाएंगे, right, but only people with NRE and NRO account. तो इसी को और एक्सटेंड किया गया। अब जी ट्वेंटी मेंबर्स जो जी ट्वेंटी कंट्री से इंडिया ट्रैवल करेंगे for different different meetings before the summit, उनको सेलेक्टेड एयरपोर्ट में ये फैसिलिटी को एक्सटेंड किया जाएगा, ठीक है, मतलब even if they are not from that country, वो जी ट्वेंटी कंट्रीज से आएंगे, जो भी जितने भी जी ट्वेंटी कंट्रीज है 20 देश, उनके जो भी मेंबर आएंगे वो इस फैसिलिटी को यूज कर सकते हैं, they can enjoy the UPI. So obviously now UPI is going international. अगर आप आज सुबह के करंट अफेयर्स को देखोगे तो उसमें भी यूपीआई इंटरनेशनल रिलेटेड एक बहुत बड़ा NEWS है। PhonePe has become the first platform which has launched the UPI international. तो यूपीआई अगले 6 महीने या एक साल में इंटरनेशनल लेवल पे जा रहा है, this is confirm, right. मतलब सिंपल से अगर बात बोले तो यूपीआई प्लेन में बैठ चुका है जाने के लिए। जो NEWS 2-3 दिन में आ रहा है उस NEWS से ये क्लियर हो गया है। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट देखते हैं हम करेंसी मैनेजमेंट में। तो करेंसी मैनेजमेंट में क्या कर रहा है rbi ने, ये बोला कि टोटल 19 लोकेशन या 12 सिटीज, मतलब टोटल 12 सिटीज में 19 लोकेशन में वो shopping mall, hospitals, market places, कुछ लीडिंग बैंक के साथ मिलके एक मशीन लगाने वाले हैं। उस मशीन का नाम क्या है? QCVM। QCVM मतलब QR based, QR code based coin vending machine. ये एक मशीन होगा जहां पे आप यूपीआई, मतलब जो भी सिस्टम रहेगा आप यूपीआई के थ्रू पे करोगे और आपको जो भी डिनोमिनेशन में कॉइन्स चाहिए आप उतना कॉइन निकाल सकते हो। Basically it's an ATM but you will get the coin. हाँ, मान के चलो आप कहीं मार्केट पे गए, आपको 20 रुपए कॉइन चाहिए, लेट्स से हाइपोथेटिकल एग्जांपल, ठीक है, 20 रुपए का कॉइन चाहिए आपको। अब सिंपल सा बात है, आप जाओगे QCVM में, आप अपना यूपीआई से 20 रुपए आपके अकाउंट से कट जाएगा और आपको 20 रुपए का कॉइन मिल जाएगा। आपको जो भी डिनोमिनेशन चाहिए, आपको 1 रुपए का सिक्का चाहिए किसी को देने के लिए तो वो मिल जाएगा, आपको 10-10 रुपए का कॉइन चाहिए तो वो भी मिल जाएगा, एज पर दी rbi का डिस्कशन, मतलब डिस्क्लोजर टुडे। तो ये सारा चीज था इस वीडियो में friends. With this we are done. अब मैं आपको बता रहा हूं हाईलाइट्स। हाईलाइट्स में ऐसा है कि जो 6 मेंबर है उसमें से doctor Ashima Goyal and professor Jayant R Verma, इन्होंने रेपो रेट के अगेंस्ट में वोट किया। तो आपको याद होगा पिछले बार भी इन्होंने सेम किया था, राइट। सो फोर रेस टू टू के रेशियो से ये पास हुआ है एंड rbi ने 25 बेसिस पॉइंट से बढ़ा दिया है। The current repo rate is at 6.5%। जो स्टांस है वो विड्रॉल ऑफ एकोमोडेशन ही है अगस्त महीने से। फिक्स्ड रिवर्स रेपो रेट वो फिक्स है 3.35%। MSF and bank rate भी 25 बीपीएस से बढ़ गया है, right now it's at 6.75%। SGF भी बढ़ गया है because of increase in repo rate, तो ये 6.25% हो गया है। CRR और SLR unchanged at 4.5 and 18%। Real GDP financial year 23 में 7% से ग्रो करेगा, फाइनेंशियल ईयर 24 में 6.4 से ग्रो करेगा। सीपीआई इन्फ्लेशन की बात करें तो 6.5% से ग्रोथ करेगा 23 में एंड 5.3% से ग्रो करेगा फाइनेंशियल ईयर 24 में। ये सारा चीज आपको याद रखना है। With this we are done, you know, unfold your potential with ixamBee. But before I say thank you and all the best, let me tell you कि आपको डिस्क्रिप्शन में ये वीडियो का लिंक मिल जाएगा। देखो ये 17 मिनट का वीडियो है where you know the quant expert करण सरदाना सर, इन्होंने अभी जो इस साल में कंफर्म्ड Notification है, 15 plus notification would be coming and it's confirmed. So he has discussed the dates as well in one video, और उन्होंने ये भी बताया कि कैसे आप है ना अलग-अलग एग्जाम की तैयारी एक साथ कर सकते हो। So it's a must watch video for you. आपको ये डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा, आपको यहाँ ऊपर आई बटन में भी मिलेगा। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप देखना ना भूलो। With this I would say thank you and all the best. Let's meet in some other video. Till then always remember, ixamBee helps you prepare 50% faster.